Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 7th of June 2021. तो गाइस आज है तारीख 7 जून 2021 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है तोंगा को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। देखो सबसे पहले आर्टिकल में बात करी गई है पंजाब, तमिलनाडु और केरला, इन तीनों ने ही एक एजुकेशन इंडेक्स रैंकिंग के अंदर टॉप किया है ना। वो जो एजुकेशन इंडेक्स है वो हमारे एजुकेशन मिनिस्ट्रीज़ के द्वारा लाया गया है। 2019-20 का ये परफॉर्मेंस इंडेक्स है। इसके अंदर बताया गया कि ये जो तीनों ही स्टेट्स हैं पंजाब, तमिलनाडु और केरला, इन तीनों का स्कोर काफ़ी बेहतर है, लगभग 90% इन्होंने स्कोर किया है। लेकिन उसी तरफ जो गुजरात है, इसकी पहले वाले एडिशन के अंदर रैंकिंग जो हुआ करती थी वो थी सेकंड, लेकिन अब इसकी रैंकिंग काफ़ी हद तक गिर चुकी है और एट्थ रैंक आ चुकी है, मतलब गुजरात डाउन होता हुआ नजर आया है। और दूसरी तरफ दो स्टेट्स ऐसे हैं जो कि नेगेटिव में चले गए, जैसे कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, दोनों ही रेग्रेशन में चले गए हैं इस इंडेक्स के अंदर। Now question ये उठता है, इस इंडेक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें देखी जाती हैं, क्या क्या मॉनिटर किया जाता है, किस बेसिस पर ये इंडेक्स लाया जाता है। तो देखो यहाँ पे क्या मॉनिटर किया जाता है, जो भी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हैं इन्होंने स्कूल एजुकेशन के सेक्टर में कितना प्रोग्रेस किया है, लर्निंग आउटकम्स में, infrastructure, facilities, governance, management process, यहाँ पर इन सब के अंदर कितना ज़्यादा प्रोग्रेस किया है। ऑब्वियस सी बात है जिसने ज़्यादा किया होगा वो इस इंडेक्स के अंदर और टॉप पर आएगा। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पंजाब का एक बहुत ही बड़ा ये जंप हुआ है, क्योंकि पंजाब का अगर हम लास्ट ईयर स्कोर देखें तो 769 था आउट ऑफ 1000, और यहाँ पे आप देख पाओगे अब की बार है 929, मतलब काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ है। लेकिन गुजरात का स्कोर डाउन हुआ है, ये हमने देख लिया। यहाँ पर एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये आती है कि जो आज के टाइम पर नई यूनियन टेरिटरी आपको मालूम होगा लद्दाख, इसको पहली बार यहाँ पर इंक्लूड किया गया एडिशन के अंदर, और इसकी जो स्कोर है वो काफ़ी ज़्यादा लोएस्ट, लगभग 545 इसने गेन किया है आउट ऑफ 1000। तो सबसे लोएस्ट जो है लद्दाख का यहाँ पर इस चीज़ को याद रख सकते हो, ये डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नाउ एक चीज़ मैं आपको और याद दिला दूँ, उसको भी रिवाइज कर लेते हैं। अभी दो दिन पहले नीति आयोग का इंडेक्स आया था, ठीक है, नीति इंडेक्स जिसको हम लोग बोल रहे थे, एसडीजी यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के सेक्टर में कौन कौन से स्टेट्स हैं जिन्होंने टॉप किया था, तो केरला ने वहाँ पे टॉप किया था, आपको ध्यान होगा, उसके बारे में ध्यान रखना। नाउ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हमारे कितने हैं ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है, और अगर पता है तो फिर स्टार्टिंग के पाँच के नाम भी ज़रूर मुझे बताना। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर आप देख पाओगे एक आर्टिकल दे रखा है जिसमें एक स्टडीज़ करी गई हैं और स्टडीज़ करने के बाद बताया गया more antibodies produced by Covishield, यानी जो कोविशील्ड वैक्सीन, आपको मालूम होगा हमारी कंट्री के अंदर आज के टाइम पे दो तीन वैक्सीन्स हैं जो कि चल रही हैं, कोविशील्ड है, कोवैक्सीन है, स्पुतनिक फाइव है। तो स्टडीज़ ये प्रूव करती हैं कि जो ये कोविशील्ड है ये ज़्यादा एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस कर सकती है as compare to the Covaxin. Now बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होगा एंटीबॉडीज़ क्या है, लेकिन बहुत सारों को पता होगा, ठीक है, जो भी नए नए उन्हें नहीं मालूम होगा एंटीबॉडीज़ क्या होती हैं बेसिकली आप यहाँ पर समझ सकते हो, ठीक है। एंटीबॉडीज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स होता है, आप कह सकते हो एक वेपन होता है हमारे इम्यून सिस्टम का, मतलब ये इन्फेक्शन से लड़ने में काफ़ी हद तक मदद करता है। तो आपकी बॉडी के अंदर जब तक एंटीबॉडीज़ डेवलप नहीं होंगी तब तक आप किसी भी डिजीज़ से फाइट नहीं कर पाओगे। और उसके बाद आप देख पाओगे होगा जब क्या है, जैसे कि बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज़ आ गई, वो क्या करेगा, आपके बैक्टीरिया के स्ट्रक्चर के साथ बाइंड अप हो जाएगा और उसको वहाँ पे ख़त्म करने की कोशिश करेगा, उसकी ग्रोथ को वहीं पर ही काट देगा। उसके साथ यहाँ पर एक स्ट्रेटजी होती है कि देखो सबसे बड़ी बात है कि ज़्यादा एंटीबॉडीज़ होंगी तो ऑब्वियस ही बात है आपके डिजीज़ से भी ज़्यादातर वो फाइट करेंगी। और क्या होता है आजकल के टाइम पर जो पेशेंट्स वगैरह हैं उनके अंदर हम लोग एंटीबॉडीज़ को तो इंजेक्ट कर रहे हैं, तो एंटीबॉडीज़ को इंजेक्ट करने के बाद ही उनको कोविड वगैरह से बताया बचाया जा रहा है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा ये एंटीबॉडीज़ हैं क्या, ठीक है, इसी का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मैंने इसी कॉन्सेप्ट को, इसी टर्म को यहाँ पर थोड़ा समझाने के लिए आर्टिकल को हाईलाइट किया, वरना मैं नहीं करता। बस यहाँ पर यही स्टडीज़ प्रूव करी गई हैं कि लेकिन ये स्टडीज़ जो है ये स्टडीज़ किसी आप कह सकते हो प्राइवेटली करी गई है, कोई ऐसा यहाँ पर है नहीं अच्छी इन्फॉर्मेशन, मतलब कि एक पॉपुलर जिसको हम लोग बोलते हैं इंस्टीट्यूट है नहीं जिसके द्वारा स्टडीज़ करी गई है। तो यहाँ पे एक बार देख पाओगे एक आर्टिकल ये दे रखा है, इंडिया ने रिकॉर्ड किया है highest daily death in the world, यानी कि लगातार जो डेली बेसिस पर डेथ हो रही है इंडिया के अंदर वो उसने एक रिकॉर्ड बना दिया है पूरे वर्ल्ड के अंदर, क्योंकि आज के टाइम पर आप देख पाओगे तीन हज़ार के आसपास डेली बेसिस पर डेथ हो रही है। एक छोटा सा आर्टिकल एक और आता है, ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसको नहीं देंगे। क्या है, new rules only to check misuse of social media. मतलब क्या है कि आपको मालूम होगा सोशल मीडिया के रिगार्डिंग अभी IT rules लेकर आए गए थे, ठीक है। IT rules का चलो मुझे बताओ पर्पस क्या है, ठीक है। IT rules का पर्पस किसके रिगार्डिंग, देखो मैं सोशल मीडिया के रिगार्डिंग नहीं पूछ रहा, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के रिगार्डिंग पूछ रहा हूँ। आईटी रूल्स का क्या पर्पज़ है, नीचे कमेंट सेक्शन बताना। नाउ ये जो न्यू रूल्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ चेक करने के लिए कि हाँ सोशल मीडिया का मिसयूज़ तो नहीं हो रहा है, ऐसा यहाँ पर हमारे आईटी और लॉ मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद जी का कहना है, ठीक है। क्योंकि आज के टाइम पर इंडिया के अंदर बात करो तो हर तरीके से किसी हर एक के फ़ोन में आपको व्हाट्सएप देखने को मिलेगा, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हर कोई चला रहा है। तो सिर्फ और सिर्फ हम लोग चेक करने के लिए कि उसका मिसयूज़ ना हो, उस वजह से हम लोग इस आईटी रूल्स को लेकर आए। नाउ आज की एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये आ जाती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन क्या है कि आपको मालूम होगा फरवरी से ही इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एलओसी पर, मतलब कि अभी से अब तक एक आपने बहुत सारे डिस्प्यूट जो पहले होते रहते थे वो डिस्प्यूट सुने नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि हमने कवर भी किया था, लगभग फरवरी में बहुत सारे आर्टिकल्स कवर किए थे, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान ने डिसाइड किया था कि अब एलओसी के ऊपर ये अपने 2003 वाले सीज़ फायर एग्रीमेंट को फॉलो करेंगे। अब क्या मतलब है, दिमाग में आप कहोगे कि दिमाग में घुसा नहीं कैसे। यहाँ पे आप देख पाओगे 2003 में ना एक सीज़ फायर एग्रीमेंट हुआ था किसके बीच में, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। सीज़ फायर मतलब युद्ध विराम। सीज़ फायर का नाम आपने बहुत सुना होगा अभी पिछले कुछ दिनों में इसराइल और फिलिस्तीन के कॉन्फ्लिक्ट के बीच में है, <laughs> ठीक है, इसको रिलेट कर लो वहीं से ही। नाउ इंडिया और पाकिस्तान दोनों के बीच में 2003 में ये सीज़ फायर हुआ। इन दोनों ने डिस्कस किया कि चलो अब हम लोग एलओसी के ऊपर एकदम से युद्ध विराम लगा देंगे और जो है अब यहाँ पे कोई भी फायरिंग नहीं होगी। तो ध्यान रखना मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ एलओसी, एक एलओसी है और एक एलएसी है, दोनों में कंफ्यूज मत पालना, ठीक है। चलो मैं बता ही देता हूँ, एक मिनट और लगेगा, इसको भी समझ लेते हैं मैप में, अब अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो अभी भी किसी को नहीं मालूम है, तो एलओसी जो है ना वो हमारी पाकिस्तान के साथ है, एलएसी है ना वो चाइना के साथ है। एलओसी जिसको हम लोग लाइन ऑफ कंट्रोल बोलते हैं और एलएसी को हम लोग लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बोलते हैं। दोनों साइड में डिस्प्यूट है, लेकिन यहाँ पर क्या है, फरवरी से अभी तक कोई इतना हम लोगों ने डिस्प्यूट देखा नहीं है। यहाँ पे क्या होता था ना, 2003 के लिए यहाँ पे सीज़ फायर एग्रीमेंट किया गया था इंडिया और पाकिस्तान के थ्रू कि यहाँ पे अब हम कोई भी ये आप कह सकते हो गोलीबारी नहीं चलेंगे यहाँ पर, और एक तरीके से युद्ध विराम लग जाएगा। और उस चीज़ को ही फॉलो तो कभी किया नहीं हमने, 2003 से लगातार लड़ते हुए आ रहे हैं यहाँ पर, कभी भी यहाँ पे पाकिस्तान की साइड से फॉलो किया ही नहीं गया है। नाउ अब यहाँ पे क्या करा गया है, फरवरी में यहाँ पे हमने कहा कि इसको फॉलो करेंगे और फरवरी से अभी तक 100 दिन पूरे हो चुके हैं। तो 100 दिन पूरे हो चुके हैं, उसी अवसर पर यह आर्टिकल आया है कि अब यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं हुआ है डिस्प्यूट कि जिसमें यहाँ पर आप कह सकते हो गोली वालियाँ चली हों। दूसरे काम हुए हैं, वो क्या हुए हैं आगे मैं बताऊँगा। आप देख पाओगे जो एलएसी है इस पर भी हमारा डिस्प्यूट रहता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो कि चाइना के साइड से है और यहाँ पे चाइना के साथ हमारे रेगुलरली डिस्प्यूट्स रहते ही रहते हैं। अभी भी एलएसी पर हमारा डिसएंगेजमेंट हुआ है, लेकिन वो डिसएंगेजमेंट भी ज़्यादा खास है नहीं क्योंकि चाइना का विश्वास हम लोग कर नहीं सकते। नाउ यहाँ पर आप देख पाओगे क्या क्या चीज़ें बताई गई, मैंने आपको बता दिया कि हाँ 2003 का जो एग्रीमेंट था उसको फॉलो किया गया, लेकिन यहाँ पे कुछ और चीज़ें हुई हैं, ठीक है। 100 दिन पूरे हो चुके हैं, 100 दिन से कोई लड़ाइयाँ नहीं हुई, लेकिन क्या हुआ है आप कह सकते हो बहुत सारा मटेरियल्स, डिवाइस मटेरियल्स और भी चीज़ें यहाँ पे पिस्टल्स वगैरह पकड़ी गई हैं, ग्रेनेड्स वगैरह पकड़ा गया है, ये चीज़ें हुए हैं, बट यहाँ पे 100 दिन में और कोई डिस्प्यूट क्लियर नहीं हुआ है। तो ये आपको ध्यान रखना है, काफ़ी अच्छी बात है, इसका डेटा का आप इस्तेमाल कर सकते हो। नाउ आगे बढ़ते हैं।
Now next article बात करी गई है जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, उनका कहना यह है जो एनपीआर स्लिप्स हैं वो आज के टाइम पर वैलिड हो चुकी हैं। एनपीआर मतलब नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर। तो ये जो स्लिप्स होंगी ये वैलिड हैं लॉन्ग टर्म वीज़ाज़ के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर उन लोगों को लॉन्ग टर्म वीज़ाज़ मिल जाएगा, लेकिन किन लोगों को, जो माइग्रेंट्स हैं, जो सिक्स नॉन मुस्लिम माइनॉरिटी को बिलोंग करते हैं, ध्यान से सुनना, नॉन मुस्लिम माइनॉरिटी को बिलोंग करते हैं। ये कम्युनिटीज़ कहाँ कहाँ से होंगी? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश है, जो भी यहाँ पर आई हैं इंडिया के अंदर, ठीक है, उनके लिए यहाँ पर यह है सिस्टम और इनको एक तरीके से ये लोग सिटीजनशिप वगैरह के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। हमने इस चीज़ को देखा था। अब जो ये एन पी आर स्लिप्स होंगे वो इसके थ्रू क्या हो गया, ये लोग लॉन्ग टर्म वीज़ाज़ भी ले सकते हैं, उसके लिए भी वैलिड हो चुके हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पर यह बताई गई है कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है उसको यहाँ से बिल्कुल मत रिलेट करना। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट एक दूसरा ही प्रोसेस है, ये दूसरी चीज़ हो गई। और अभी हमने सी ए ए 2019 इतने अच्छे से इम्प्लीमेंट किया नहीं है, तो यहाँ पर ये चीज़ नहीं है, ये अपना अलग चीज़ है जिसमें हम लोग जो सिक्स नॉन मुस्लिम माइनॉरिटीज़ हैं, ठीक है, और वो उसके अंदर कौन कौन से आ गए, Hindu, Sikhs, Jains, Parsis, Christians, Buddhist, जो भी यहाँ पे बाहर से आए हैं, ठीक है, जो भी बाहर से कौन कौन सी जगह से, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश है, उनके लिए यहाँ पे काम किया गया है। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो आप देख पाओगे कोई इतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं नज़र आ रहा है। एक आर्टिकल ये आता है, बोला यही गया है टेस्ट पॉजिटिव रेट है जो काफ़ी डाउन हो चुका है और पॉजिटिविटी रेट काफ़ी हद तक कम होता हुआ नज़र आ रहा है, अच्छी बात है। हाँ, एक आता है इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये वाला, इसको इसमें तो जो चीज़ें हैं ना उसके हिसाब से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, लेकिन इसमें मैंने जो चीज़ ऐड करी है उसके हिसाब से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहाँ पे उड़ीसा न्यूज़ के अंदर है, तो उड़ीसा को आप कनेक्ट करने की कोशिश करो, ठीक है। कोशिश ये करो जो टॉपिक मैं पढ़ रहा हूँ वो मैंने पास्ट में, ठीक है, कितना ज़्यादा पढ़ा है उसको, पास्ट में वो करंट से किस किस चीज़ से रिलेटेड था, उड़ीसा किस चीज़ से रिलेटेड था, पीवीटीजी से रिलेटेड था। पीवीटीजीज अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। साथ ही साथ ये फिर से आ चुका है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो भी आप कह सकते हो फॉरेस्ट प्रोड्यूस के ऊपर लोग डिपेंडेंट रहते हैं, उनको काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। Then उसके बाद उड़ीसा फिर न्यूज़ के अंदर था, साइक्लोन आया था वहाँ पर, ठीक है। तो इन चीज़ों से आप ऐसे करके रिलेट करो तो आप यहाँ पर मतलब जो पास्ट Current Affairs है उसको भी रिवाइज करते रहोगे। यहाँ पर अगर हम बात करें ओडिशा की, तो और ओडिशा के अंदर जो भी फॉरेस्ट प्रोड्यूस गैदरर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। फॉरेस्ट प्रोड्यूस का मतलब क्या है, मान लो जो फॉरेस्ट है वो क्या प्रोड्यूस करता है, लकड़ियाँ प्रोड्यूस करता है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे यही थंबनेल का इस्तेमाल किया गया है। जो ये विमेंस हैं ये लकड़ियाँ लेकर जा रही हैं, इसको बेचेंगी, उसके बाद यहाँ पे कमा के खाएंगी। तो इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती हैं। लेकिन अभी के टाइम पर कोविड की वजह से ये सब डाउन हो चुका है, इसके प्राइस डाउन हो चुके हैं, डिमांड ख़त्म हो चुकी है। तो यहाँ पर ये क्या करें, ठीक है, ये लोग तो डिपेंडेंट है ना फॉरेस्ट प्रोड्यूस के ऊपर। तो आज के टाइम पर इन लोगों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस होने करनी पड़ रही है उड़ीसा के अंदर, ऐसा यहाँ पे आप देख पाओगे सिचुएशन है, ठीक है। और कोविड नाइन्टीन लास्ट ईयर आया है, तो तब से अभी तक जो है ये लोग प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हो कि किस तरीके से ये लोग अपना गुजारा कर रहे होंगे, ठीक है। ना उसी के साथ यहाँ पे उड़ीसा फिर से न्यूज़ के अंदर था। क्यों था? क्योंकि वहाँ पे जो आप कह सकते हो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं, पीवीटीजीज जिनको हम लोग बोलते हैं, इन पीवीटीजीज में क्या हुआ कि ये जो ट्राइबल ग्रुप्स है इन, इनके अंदर कोविड फैला। और यहाँ पे एक तो आप कह सकते हो कोंड ग्रुप तो ऐसा है, उसमें काफ़ी सारे लोगों को ये कोविड हुआ और शंका ये जताई जा रही थी कि वो कम्युनिटी पूरी ख़त्म हो जाएगी। और ऑब्वियसली बात है यहाँ पर कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी अगर एक पूरी कम्युनिटी ख़त्म हो जाती है, कम्युनिटी का नाम और निशान नहीं बचेगा, किसकी वजह से? कोविड की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पे जो पीवीटीजीज है इसके बारे में पढ़ लेते हैं। इस वजह से मैंने रिवाइज करने के लिए डेफिनेटली ये टॉपिक लगा रखा है क्योंकि बहुत दिन हो गए हमें कवर करे हुए, पहले क्वेश्चन आ चुका है और लंबे समय से पीवीटीजी से रिगार्डिंग क्वेश्चन नहीं आया है। तो particularly vulnerable tribal groups GS paper two के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जीएस पेपर टू में आपके लिए और भी टॉपिक्स हैं, जैसे कि issues related to scheduled caste and scheduled tribes और गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशंस। ये वाला जो टॉपिक है ना करंट वाला, इसको भी आप लोग इसी से रिलेट कर सकते हो, ठीक है, जिसमें यहाँ पर लोगों को जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं उनको प्रॉब्लम्स हो रही हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे हेल्थ वगैरह की बातचीत करी जा रही है कि देखो जो हेल्थ के टॉपिक से भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि कोविड से कोविड से इसको रिलेट किया गया है। नाउ हुआ क्या है, जो हमारे पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं पीवीटीजीज, इनको पहले पीटीजी बोला जाता था, प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स बोला जाता था, और उसके बाद इसका नाम बदला गया। नाम बदलने के बाद लगभग 2006 में इसको पीवीटीजीज करा गया और फिर उसके बाद आप देख पाओगे इसके अंदर ग्रुप्स बहुत सारे ऐड होते हुए चले गए और अभी के टाइम पे लगभग पिछहत्तर जो हैं वो इसके अंदर ग्रुप्स हैं, ठीक है, पिछहत्तर पीवीटीजीज हैं और ज़्यादातर उड़ीसा के अंदर आपको देखने को मिलेंगी। क्वेश्चन ये आता है सबसे ज़्यादा ट्राइबल ग्रुप्स कहाँ पर हैं? सबसे ज़्यादा आपको उड़ीसा के अंदर ही देखने को मिलेंगे। अब आपको ध्यान रखना है 75 पीवीटीजीज हैं। पीवीटीजीज का मतलब आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, पर्टिकुलरली वल्नरेबल मतलब कि ऐसे ग्रुप्स जिनकी पॉपुलेशन, जिनकी जनसंख्या ऑलरेडी काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुकी है और आने वाले टाइम पे शंका यह है कि वो ख़त्म पूरी तरह से हो जाएंगी, ठीक है, उनको अगर प्रोटेक्ट नहीं किया गया तो ऐसे ग्रुप्स वहाँ पे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर 75 लिस्टेड हैं पीवीटीजीज में, हाईएस्ट नंबर्स ऑफ ग्रुप्स आपको ओडिशा के अंदर देखने को मिलेंगे। ये सब हमने देख लिया। कैसे डिफाइन करते हैं जिनकी पॉपुलेशन कम होती है, ठीक है, ये आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। इसको हमने और ज़्यादा इंपॉर्टेंट बना दिया इस आर्टिकल को। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, आते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहली चीज़, ahead of summit with Putin, यहाँ पे क्या है कि आने वाले टाइम पर एक समिट होने वाली है, एक मीटिंग होने वाली है यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन की और व्लादिमीर पुतिन की। तो डिस्कशन होगा कि किस तरीके से अपने ये बातचीत करते हैं। साथ ही साथ शंका यह है कि देखो जो इनके बीच में इश्यूज़ हैं उनको ये लोग रिजॉल्व कर सकते हैं। आप देख पाओगे लगभग 16 जून को ये मीटिंग होने वाली है और रशियन लीडर और यूएस प्रेसिडेंट ये आपस में बातचीत करेंगे।
जो टेंशन्स आज के टाइम पर दोनों कंट्रीज़ के बीच में, जैसे कि हैकिंग एलिगेशंस को लेकर, human rights and claims of election meddling को लेकर, तो ऐसा यहाँ पर देखते हैं कि कैसी चीज़ें रिजॉल्व होती हुई नज़र आती हैं, तो हमें 16 जून के बाद ही पता चलेगा। और यहाँ पे कुछ पर्टिकुलर पर्सनस की स्टेटमेंट्स दी गई हैं जो कि हमारे लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं होती हैं। और एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखना वो ये है कि यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन आज के टाइम पर बिल्कुल अगेंस्ट माने जाते हैं रशिया के, ठीक है, लेकिन जो डोनाल्ड ट्रंप थे वो चाइना के अगेंस्ट माने जाते थे, लेकिन ये रशिया के अगेंस्ट माने जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाओगे यही सारी चीज़ें हैं, देखेंगे आज के टाइम पर आने वाले टाइम पर क्या होता है बेसिकली। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आप देख पाओगे ना, बातचीत हो रही है किसके बारे में, ये आर्टिकल एडिटोरियल सेक्शन पर भी देखने को मिलेगा, वुहान लैब इंस्टीट्यूट के बारे में कि कोविड कहाँ से ओरिजिन हुआ है। इसके ऊपर आज के टाइम पर इतना इशू चल रहा है, बहुत ज़्यादा इतना इशू चल रहा है कि आप देख पाओगे ना कि डोनाल्ड ट्रंप ने तो सीधा सीधा यहाँ पे ये बोल दिया, डोनाल्ड ट्रंप ने बोला कि मैं बिल्कुल सही था, ये आर्टिकल भी नीचे दे रखा है। डोनाल्ड ट्रंप ने बोला मैं बिल्कुल सही था, ये जो कोविड है ना ये चाइना से ही निकल कर आया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक बार तो डोनाल्ड ट्रंप ने देखो आप कह सकते हो फटकार भी लगा दी किसकी, एंथनी फौची की। फौची कौन है? ये यूएस के एक आप कह सकते हो कि स्पेशलिस्ट हैं, वायरोलॉजिस्ट हैं, ठीक है, और साथ ही साथ एक चीफ मेडिकल एडवाइज़र हैं towards the US president. Now Anthony Fauci ने क्या करा, एंथनी फौची के पास बहुत सारे ईमेल्स आए क्योंकि इंपॉर्टेंट पर्सन है कोविड को लेकर, ठीक है, तो फिर बहुत सारे ईमेल्स आए इनके ऊपर, इनके पास पिछले साल से ही। इनफैक्ट मार्क जकरबर्ग और इन सब के ईमेल्स आए, बहुत सारे ईमेल्स में ये भी लिखा हुआ था कि ये जो कोविड है ये चाइना से निकल कर आया है, लेकिन ये जो ईमेल्स हैं ना ये चार दिन पहले रिवील कर लिए गए हैं। ध्यान से सुनना, रिवील कह रहा हूँ, लीक नहीं, रिवील करे गए हैं एक एक्ट का इस्तेमाल करके, और सारे रिवील, सारे ईमेल्स पास में आ गए। तीन हज़ार पेजेस में ईमेल्स निकल कर आए और ये पता चला कि बहुत सारे ईमेल्स इस तरीके से थे जिसमें यह बताया गया कि जो आप कह सकते हो कि कोविड है वो वुहान लैब से निकल कर आया है। और फिर ट्रंप ने जो है इनकी फटकार लगाई क्योंकि फौची को बहुत सारी चीज़ें मालूम थीं। एंथनी फौची को ये मालूम था कि चाइनीज़ लैबोरेटरीज़ के अंदर टेस्टिंग चल रही है कोविड को लेकर, लेकिन यहाँ पर फौची ने ये सारी चीज़ें छुपाई हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ट्रंप ने सीधा सीधा बोला कि देखो आज के टाइम पर दुनिया पूरी चाइनीज़ वायरस के ऊपर ध्यान दे रही है, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम पर यूएस प्रेसिडेंट ने भी बोला है कि आने वाले नब्बे दिनों के अंदर मुझे एक रिपोर्ट चाहिए, एक इन्वेस्टिगेशन बैठा दी उन्होंने कि एक रिपोर्ट चाहिए कि ये वाकई में कहाँ से निकल कर आया है ये कोविड, उसके बारे में, ठीक है। तो या माना यही जा रहा है कि वहाँ इंस्टीट्यूट से निकल कर आया है, क्योंकि काफ़ी हद तक डोनाल्ड ट्रंप सही बोल रहे थे, लेकिन ये ये ना इंसान दस बातें गलत एक बात सही तो फिर लोग विश्वास नहीं करते, इस तरह की चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं। ओके ना वही आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे कि लैब को लेकर काफ़ी ज़्यादा बातचीत चल रही है। अब यहाँ पर क्या होगा आने वाले टाइम पे इसको हम लोग देखेंगे, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये इशू क्या चल रहा है ये हम लोग मैंने आपको क्लियर कर दिया, क्योंकि ये आने वाले टाइम पे एडिटोरियल्स हम लोग लगातार देख सकते हैं, क्योंकि आने वाले नब्बे दिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये कोविड कहाँ से आया। जैसे ही हमें पता चलता है अगर चाइना से आया तो न्यूज़पेपर भर जाएगा उसी टॉपिक से।
नाउ नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है डेल्टा वेरिएंट के बारे में। ध्यान से सुनना, ये इंडियन वेरिएंट का नाम बदलकर अब डेल्टा वेरिएंट कर दिया है। बोला गया कि किसी कंट्री का नाम यहाँ पे आना नहीं चाहिए। B point one point six one seven point two करके वो वेरिएंट है। नाउ बोला यह जा रहा है फोर्टी परसेंट और ज़्यादा ट्रांसमिसिबल है और ज़्यादा फैलता हुआ ये नज़र आ रहा है। अफगानिस्तान के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हुई नज़र आ रही हैं, ग्यारह लोगों की जान गई है, लेकिन आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। बस यहाँ पे यह है कि अफगानिस्तान न्यूज़ के अंदर है, अफगानिस्तान के बारे में पढ़ लेना। अफगानिस्तान बहुत सारे प्रॉब्लम्स यहाँ पे आज के टाइम पर फेस कर रहा है, क्योंकि यहाँ से जो है यूएस के जो ट्रूप्स वगैरह हैं वो निकल रहे हैं, ठीक है। अब यूएस के ट्रूप्स ज़रा निकल रहे हैं तो फिर अब प्रॉब्लम्स आज के टाइम पर क्रिएट हो रही है और आने वाले टाइम पे हम लोग देख सकेंगे और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हुई नजर आएंगी। नाउ तो मंडे है आज, मंडे में बिजनेस सेक्शन आता नहीं है, मनी वाइज पे का पेज आता है, इसको आप लोग टोटली स्किप कर सकते हो। चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ, देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। आज का न्यूज़पेपर बड़ा शॉर्ट था ना <laughs> क्योंकि आज ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं थे। देखो हो गया रहा ना, ज़्यादातर कोविड से रिलेटेड चीज़ें आ रही हैं। अब जो काम की है जहाँ पर मैं सिलेबस को इंक्लूड कर सकता हूँ, मैं वहाँ पे अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ। और देखो वीडियो थोड़ा सा लेट हो जाता है यार, थोड़ा सा उसको मैनेज कर लो। तो होता क्या है ना, मैं सिलेबस लेके मुझे सब कुछ देखना पड़ता है, मैं न्यूज़पेपर देख रहा हूँ, फिर उसके बाद सिलेबस लेके बैठा हूँ, कहाँ से क्या इंपॉर्टेंट है, बहुत टाइम लग जाता है, मुझे खुद टाइम लग जाता है। मुझे इसके पीछे ये वीडियो रिकॉर्ड करने के पीछे इस पीपीटी को, इस न्यूज़पेपर को पढ़ने और हाईलाइट प्लस इसके अंदर नोट्स अटैच करने में मुझे तीन घंटे लग जाते हैं। मैं तीन बजे से उठ के ये काम कर रहा हूँ, फिर उसके बाद यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है, तो इसमें इतना टाइम लग जाता है। तो थोड़ा सा मैनेज कर लिया करो, तो मुझे बहुत सपोर्ट मिलेगा, ठीक है, <laughs> क्योंकि यहाँ पर लेट हो जाता है ना थोड़ा सा, तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा मैनेज कर लेंगे। यह है कि आपको मैं क्वालिटी देने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, मैं जहाँ जहाँ से अटैच कर पाऊँगा, जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी चीज़ें होंगी वो मैं यहाँ पर ज़रूर दूंगा। चाहे आप लोग अपना सिलेबस लेके बैठो, आप भी उसमें चीज़ें वो देख सकते हो कहाँ कहाँ से आप लोग उसको कनेक्ट कर सकते हो, क्योंकि जो न्यूज़पेपर है वो आपका सेवेंटी परसेंट तक कवर करना ही करना है, ठीक है। इससे मतलब कि एग्जाम के अंदर आपका जो करंट अफेयर है वो सेवेंटी परसेंट तक आपका आना ही आना है, और न्यूज़पेपर से ही आएगा वो। ज़्यादातर आप न्यूज़पेपर पर फोकस कर लोगे और साथ ही साथ एक मैगजीन कवर कर लोगे, हो जाएगा काम आप लोगों का। ओके, नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे पहला एडिटोरियल बात करता है मीडिया और सेडिशन के बारे में। तो आपको मालूम होगा पिछले दो दिन से ये आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक पर्सन है विनोद दुआ, इनके ऊपर सेडिशन के चार्जेस लगा दिए गए थे, लेकिन अब यहाँ पर ये एक पद्म भूषण अवार्डी हैं, इनके ऊपर सरकार ने सेडिशन के चार्जेस लगाए गए क्योंकि बोला यह गया कि इन्होंने यहाँ पे गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ बोल दिया था। सुप्रीम कोर्ट बीच में आता है, सुप्रीम कोर्ट बोलता है ऐसा नहीं चलेगा। देखो हर बार क्या हो रहा है, जर्नलिस्ट अगर कुछ बोलता है तो उसके ऊपर सेडिशन के चार्जेस लगा दिए जाते हैं, मतलब देशद्रोह, विद्रोह के चार्जेस लगा दिए जाते हैं। अब होता क्या है, आप ऐसे जो ऐसी जो सिचुएशन है ना, ऐसा सिनेरियो आप लोग लगातार देख पाओगे, क्योंकि हमने अभी कुछ दिन पहले ही देखा था आंध्र प्रदेश के अंदर ये चीज़ें हुई थी। तेलुगु टीवी न्यूज़ चैनल थे, दो न्यूज़ चैनल्स, तो उनके ऊपर आंध्र प्रदेश सरकार ने जो है ये आप कह सकते हो सेडिशन के चार्जेस लगा दिए। उससे पहले फिर ये सेडिशन वाला केस हुआ था और ये हम देख पा रहे हैं जनवरी से अभी तक हम लोग सात आठ केस पढ़ चुके हैं सेडिशन के। हर बार जर्नलिस्ट से रिलेटेड ये देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ये बोल रहा है देखो हमेशा का यही सॉल्यूशन नहीं है। पहली बात तो जहाँ जिस कंट्री के अंदर डेमोक्रेसी है वहाँ पे वहाँ पे आप कह सकते हो कि बोलना ज़रूरी है। अगर जो चीज़ गलत हो रही है उसके खिलाफ अगर कोई इंसान बोलता है, उसके ऊपर सेडिशन चार्जेस लगाए जाते हैं तो ये बिल्कुल गलत है। कंट्री की डेमोक्रेसी के होने का क्या फ़ायदा। और यहाँ पर आप देख पाओगे जो सेडिशन वाला मुद्दा है ना, ये कहाँ से आया था? ये आया था केदारनाथ सिंह 1962 में केस हुआ था, उसके बाद से प्रोविज़न हम लोग लेकर आए। नाउ यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ ये सेडिशन के बारे में ये चीज़ें कहाँ पे देखने को मिल रही है। पहले हम इस आर्टिकल को समझ लेते हैं। यहाँ पर एग्जैक्टली यही बोला गया है कि देखो ऐसा नहीं होता है। सबसे पहली बात तो क्या है कि कंट्री के अंदर डेमोक्रेसी है, लोगों को बोलने का हक है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, लोग बोल तो सकते हैं ना। हालांकि गलत बोल रहे हैं तो, तो उनके खिलाफ चलो स्टेप उठाया जाएगा, लेकिन अगर गलत नहीं बोल रहे हैं, सही चीज़ के ऊपर मुद्दा उठाया जा रहा है, तो भी उनके ऊपर सेडिशन के चार्जेस लगाए जा रहे हैं, तो ये चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं है। Now sedition basically क्या होता है, कौन से एक्ट के अंदर अकॉर्डिंग आता है, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। आप देख पाओगे सेडिशन लॉ आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देखो अब इसके अंदर टाइम लग जाता है। जीएस पेपर टू में आपका कौन कौन सा सिलेबस है, जीएस पेपर टू के अंदर आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि issues arising out of design, government policies and interventions, fundamental rights, ठीक है, judgement and cases, Indian constitution. अब यहाँ पे अगर हम सेडिशन लॉ का बैकग्राउंड देखें तो बैकग्राउंड इसका क्या है। सेडिशन लॉ को लाया गया था सेवनटीन सेंचुरी में, ठीक है, ये ब्रिटिश एरा से ही हमारे पास चल रहा है। ब्रिटिश लेकर आए थे और ब्रिटिश इसका इस्तेमाल करते थे कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के पीछे, ब्रिटिश सरकार के लिए अगेंस्ट में कोई ना बोले, ठीक है, ये वो लोग लेकर आए थे। लेकिन ये लॉ फिर उसके बाद आता रहा और ऐसे चलता रहा। वापस फिर 1870 के आसपास जो है हमने इसको सेक्शन 124 के अंदर इंसर्ट ही कर दिया, इंडियन पिनल कोड के अंदर इसको ले आया गया और अब इसका जो है इस्तेमाल होता है कंट्री के अंदर। सेडिशन लॉ टुडे आज के टाइम पर अगर हम बात करें कहाँ पर यह स्टैंड करता है, तो सेडिशन बेसिकली एक क्राइम है जो कि आपको section 124 A of the IPC Indian penal code के अंदर देखने को मिलेगा। That is most important, याद रखना ये कहाँ पर देखने को मिलता है। नाउ इसका मतलब क्या होता है एग्जैक्टली, क्योंकि लॉ की डेफिनेशन एक अलग ही डेफिनेशन होती है, लॉ की डेफिनेशन काफ़ी टफ होती है। लॉ क्या बोलता है कि ये जो सेडिशन है इसका मतलब यह है कि एक ऑफेंस, एक जुर्म करा गया है। कैसे? कोई पर्सन है जिसने कंट्री के खिलाफ, जिसने अपनी सरकार के खिलाफ कुछ बोला है, खासकर सरकार के खिलाफ लिख कर, बोल कर या फिर साइन कर कर या फिर एक विजिबल प्रेजेंटेशन दी है, तो फिर उस बेसिस पर यहाँ पर उसको आप कह सकते हो कि उसके ऊपर सेडिशन के चार्जेस लगाए जाते हैं। लेकिन उसने क्या बोला है, गवर्नमेंट के खिलाफ अपनी हेट्रेड दिखाई है, ठीक है, अपना डिसअफेक्शन दिखाया है। लेकिन अगर सही मुद्दा है तो आप दिखा सकते हो, लेकिन जब यहाँ पे बिल्कुल आप कह सकते हो गलत चीज़ है और आप आप भी गलत मुद्दे पर यहाँ पे गवर्नमेंट को बोल रहे हो, तो उसके खिलाफ उसमें उसके रिगार्डिंग आपके ऊपर सेडिशन के चार्जेस यहाँ पर लगने ही लगने हैं, ऐसा यहाँ पर दिया गया। Now punishment क्या होती है सेडिशन में? देखो सेडिशन की पनिशमेंट काफ़ी टफ है। यहाँ पे एक नॉन बेलेबल ऑफेंस है, यहाँ पे आपको बेल भी नहीं मिलती है, ठीक है। उसी के साथ साथ जो है तीन साल की जेल हो जाती है, साथ ही साथ इसको ऐड भी कर दिया सकता जा सकता है आने आगे तक, ठीक है। उसके बाद जो जिसकी भी गवर्नमेंट जॉब है अगर वो ऐसा काम करता है तो उसकी गवर्नमेंट जॉब पहली बात तो छिन जाएगी, फिर उसके बाद कहीं नहीं जॉब लगने वाली है। उसी के साथ यहाँ पे जो भी बंदा है वो उसको कंट्री के अंदर रहना पड़ेगा, बिना पासपोर्ट के वो यहाँ से नहीं जा सकता, ऐसा यहाँ पर सेडिशन के लॉज के अंदर डिफाइन किया गया है। I hope आपको ये क्लियर हुआ।
नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है वुहान के लैब के बारे में। देखो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। वुहान का लैब आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है, क्योंकि अभी यूएस के प्रेसिडेंट पीछे पड़े हुए हैं, डोनाल्ड ट्रंप पीछे पड़े हुए हैं, सभी लोग पीछे पड़े हुए हैं। ये वायरस कहाँ से निकल कर आया है, चाइना पीछे भाग रहा है। चाइना का कहना यह है कि भाई ये हमारा वायरस नहीं है, ठीक है। तो वो तो आने वाले टाइम पर पता चलेगा ये किसका वायरस है, जैसे जैसे ये इन्वेस्टिगेशंस होती हुई चली जाएंगी। तो उसके बारे में डिस्कशन किया गया। इसको टोटली स्किप कर सकते हो, यहाँ पे कुछ नहीं है पढ़ने लायक, मैंने आपको बता दिया जितना था, आप उतना आइडिया रखो, यहाँ पे आप छोड़ सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल में एक पर्सन है, आप देख पाओगे ये जो ऑथर हैं, इनका नाम है जयराम रमेश। इन्होंने अपनी एक बुक को रिव्यू किया है, ठीक है। बुक का एक्सट्रैक्ट दिया है यहाँ पे, आप देख पाओगे बुक एक्सट्रैक्ट है। इस बुक का नाम है द लाइट ऑफ एशिया। अब इस बुक के अंदर क्या होगा, इनके अंदर इन्होंने अंबेडकर साहब की हिस्टोरियोग्राफी के बारे में बताया है। बुक को एक तरीके से एडवर्टाइज़ किया है। सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ की ये बुक है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, जाकर परचेज कर सकते हो। तो इस आर्टिकल को पढ़ लेना, ठीक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इस आर्टिकल के ऊपर आप लोग एक बार नज़र मार सकते हो, छोड़, छोड़ना चाहो तो छोड़ भी सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल में बात करी गई है आरबीआई के बारे में, तो इसमें भी कुछ नहीं है। देखो आज का जो एडिटोरियल है ना, वो कौन सा ज़बरदस्त था, एक एडिटोरियल ये ज़बरदस्त है और एक एडिटोरियल तो एक पूरे दिन का आर्टिकल ऑफ द डे है, वो नेक्स्ट पेज पर, वो बहुत ही अच्छा आर्टिकल है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे बात करी गई है जो आरबीआई आज के टाइम पर आ, उसको मतलब जो यूज़ वगैरह है आज के टाइम पर है, देखोगे क्या बोला गया है, सीधा सीधा स्टेटमेंट ये है, RBI has little room to use interest rate for achieving policy outcomes. आज के टाइम पर आरबीआई भी पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं कर पा रहा अपनी चीज़ों को। आरबीआई की जो फोरकास्टिंग वगैरह है वो भी कम हो चुकी है, क्यों? कोविड की वजह से, ठीक है। कोविड की वजह से सारे स्टेप्स नहीं उठाए जा रहे हैं। जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, जो बेसिकली इसको ध्यान रखना, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, एक कमेटी बैठाई जाती है जो कि इंटरेस्ट रेट्स को चेक करती है, इन्फ्लेशन वगैरह को आप कह सकते हो डिसाइड करती है ये, ठीक है। इसके अंदर काफ़ी सारा मेंबर्स भी होते हैं। नाउ यहाँ पे क्या है कि इसी कमेटी के बेसिस पर बात करें तो आज के टाइम पर हम लोग देख पाओगे काफ़ी लंबे समय से इंटरेस्ट रेट्स को अनचेंज करके रख रहे हैं, कोई बदलाव नहीं किया जा रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है पहली सिचुएशन ही नहीं सुधर रही है हमारी। और उसके बाद हमने अभी देखा जो हमारी जीडीपी है वो पूरी ओवरऑल इंडिया की इकॉनमी है 2020-21 की, वो भी काफ़ी हद तक डाउन हुई है, माइनस सेवन पॉइंट थ्री तक, थ्री परसेंट तक पहुंची है। तो उसी के बेसिस पे क्या हुआ कि आरबीआई ने अपना जो फोरकास्टिंग था, मतलब अंदाज़ा लगा रखा था कि आने वाले टाइम पे इंडिया की इकॉनमी ग्रो होगी, लेकिन अब यहाँ पे जैसा जैसा हाल हुआ है पिछले साल, उसके बेसिस पर यह पता लगाया जा रहा है कि अब यहाँ पर इनकी फोरकास्टिंग, मतलब कि जितना अंदाज़ा लगाया जा रहा था उसको कम कर दिया गया है कि हो सकता है आने वाले टाइम पे इंडिया की इकॉनमी ग्रो हो, लेकिन जितनी हम लोगों की एक्सपेक्टेशन थी उस एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग ग्रो नहीं होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर बताई गई हैं और छोटा सा इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे आप देख पाओगे आता है एक आर्टिकल, ये वाला एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आज के टाइम का, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, women empowerment, GS paper one, GS paper two, सभी जगह से इसको रिलेट कर सकते हो। देखो ऑथर ने काफ़ी यहाँ पे शानदार चीज़ लिखी है, recognising sex work as a work. जो सेक्स वर्कर हैं उनको लेकर बातचीत करी गई है, क्योंकि बहुत सारे हमारे पास एक्ट ऐसे हैं जो कि सेक्स वर्कर के अगेंस्ट में चले जाते हैं, लेकिन ऑथर यहाँ पे फेवर में बात करें कि सेक्स वर्कर भी लोग जो है अपना पेट पालने के लिए यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो उन्हीं उसी चीज़ के रिगार्डिंग यहाँ पे बातचीत करी गई है। देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, जो पैंडेमिक है उसने लगभग सारे लोगों की जॉब्स को ख़त्म किया है, बहुत सारी कम्युनिटीज़ को एक तरीके से सफ़र करवा दिया है बहुत बुरी तरीके से। उसमें से एक कम्युनिटी ऐसी भी है जिसको सबसे बुरा इफेक्ट भी पड़ा है इस कोविड का, वो है सेक्स वर्कर्स। ठीक है, यहाँ पे और क्या बोला गया, देखो एक तो पहली बात तो हम लोग एक गलत नज़रिए से देखते हैं सेक्स वर्कर्स को। अभी ऑथर ने क्या क्या चीज़ें बोली हैं, काफ़ी शानदार बात बोली है, उसको मैं आगे बताऊँगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक एक्ट है, इमोरल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट, ठीक है। तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें दे रखी हैं जिसमें हम लोग बात करते हैं जो वुमेन ट्रैफिकिंग वगैरह है, चाइल्ड ट्रैफिकिंग वगैरह है, ये सब ना हो, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, चलो ये तो अच्छी बात है, ट्रैफिकिंग वगैरह ना हो, इसको रोकने के लिए हमारे पास एक्ट है। लेकिन सेम एक्ट ये क्या कर देता है, सेक्स वर्कर को फिर अलग एक कैटेगरी के अंदर डाल देता है। जो ये एक्ट है ये एक रिप्रेजेंट करता है कि जो सेक्स वर्कर है वो एक मॉरली रॉन्ग है, ठीक है, गलत काम कर रही है, ठीक है। और ऐसे यहाँ पे बोला गया है। लेकिन यहाँ पे क्या कहना है ऑथर का कि सेक्स वर्कर क्या वो ज़बरदस्ती गई है, उसके ऊपर ऐसी सिचुएशन पड़ी है, ठीक है, उसके परिवार की ऐसी सिचुएशन पड़ी है जिसकी वजह से उसको यहाँ पे घुसना पड़ा है, ठीक है। क्या ऐसा हर कोई चाहेगा जाना? तो ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। यहाँ पे ऑथर का कहना यह है कि देखो बिल्कुल भी वो कंडीशन के ऊपर डिपेंड है, वो अपनी कंडीशन की वजह से यहाँ पर इस काम में फंसी है, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया है। नाउ उसके बाद क्या है, देखो सेक्स वर्कर यहाँ पे ये बोला गया है कि आज के टाइम पर ऐसा नहीं है कि कोई अपने जानबूझकर जा रही है, उसको यहाँ पे प्रॉब्लम्स हुई हैं तो किसी वजह से वो इस फील्ड के अंदर घुसी है। नाउ यहाँ पे ये जो एक्ट है ये तो अलग से ही इसको कैटेगराइज कर देता है कि हाँ ये बिल्कुल रॉन्ग है, ये गलत तरीका है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप देख पाओगे जो ये व्यू है कि मतलब ये ऑथर ने बताया कि ये तो ऐसा व्यू दे रहा है एक्ट कि सेक्स वर्कर एक ईजी है, ये जो सेक्स वर्क है एक बहुत ईजी काम है और आ, किसी को इसको अडॉप्ट नहीं करना चाहिए, किसी को इसको चूज़ नहीं करना चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए। लेकिन उनके दर्द को पूछो वो लोग किस वजह से वो इस फील्ड के अंदर घुसे हैं, ठीक है, उनके ऊपर क्या सिचुएशन पड़ी है, ठीक है, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद लेबर राइट्स को लेकर बात करी गई है, ठीक है। आज के टाइम पर आप देख पाओगे सेक्स वर्कर्स बहुत ज़्यादा violence, discrimination, harassment, in fact society के अंदर बहुत बुरी तरीके से देखने दे, देखे जाते हैं। लेबर राइट्स की बात करें तो जस्टिस वर्मा कमीशन की आप कह सकते हो उनका कमीशन है जिन्होंने यहाँ पर यह बताया, या एक तरीके से डिस्टिंक्शन है, मतलब डिफरेंस है किसके बीच में, वेमेन जो कि ट्रैफिकिंग करी जा रही है, जिनके साथ ट्रैफिक करने के बाद ज़ोर ज़बरदस्ती फोर्सफुली ये सब काम हो रहा है, और एक तरफ जो है जो ये वर्कर्स हैं, ठीक है, जो कि अपनी कंडीशन की वजह से गई हैं, ठीक है, अपने घर की कंडीशन की वजह से गई है, ये दोनों चीज़ का अंदर डिफरेंस है, ठीक है। इन दोनों को डिफरेंस को देखना पड़ेगा और हम लोग को रिकग्नाइज़ करना पड़ेगा sex work as a work, क्योंकि यहाँ पर वो भी क्या कर रहे हैं, क्योंकि वो काम कर रहे हैं और अब सबके पास राइट है कमाने का, ठीक है। अब यहाँ पे यह है कि कंडीशन अलग अलग हो जाती है सभी के ऊपर ही, सबके पास हक है कमाने का। अब यह है कि ये लोग सेक्स वर्क से कमा रहे हैं और सबके पास कमा के हक है और साथ ही साथ डिग्निटी के साथ जीने का हक है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं ना कि इन लोगों को अच्छे से एक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखा जाता है, तो उसके बारे में ये बातचीत करी गई। साथ ही साथ ऑथर ने बोला कि ये टाइम ऐसा है कि हम लोगों को इसके बारे में दोबारा से सोचना पड़ेगा और सेक्स वर्क को एज अ वर्क एक रिकग्निशन देनी होगी, क्योंकि एक जजमेंट भी है सुप्रीम कोर्ट का, और यहाँ पे आप इस जजमेंट का इस्तेमाल कर सकते हो, वो है बुद्धादेव Karmaskar versus state of West Bengal, जिसमें ओपिनियन दिया गया जो सेक्स वर्कर्स हैं उनके पास राइट है, राइट टू डिग्निटी है, वो लोग भी रह सकते हैं, वो लोग भी कमा सकते हैं, खा सकते हैं, साथ ही साथ एक डिग्निटी के साथ रह सकते हैं। तो इन चीज़ों के ऊपर यहाँ पर ध्यान दिया जाए, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। ओके, नाउ यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये है ट्विटर के पीछे अभी सभी लोग पड़े हुए हैं, तो ये कार्टून पिक्चर दे रखा है कि ट्विटर के पीछे लगे पड़े हैं, ठीक है, IT rules जो हैं, तो उस तरीके का यहाँ पे कार्टून है। नाउ आगे बढ़ते हैं, एक आर्टिकल आपको ये ऊपर देखने को मिल जाएगा। इसमें क्या बोला गया है, देखो इसमें भी कुछ नहीं है, इसमें बोला गया है behavioural change can reduce transmission. अगर मैं आपसे पूछूं, अगर आपको कोविड रोकना है तो आप अपने अंदर क्या बदलाव करोगे? देखिए अगर किसी को कोविड को रोकना है, कोविड को ट्रांसमिट करने से रोकना है, तो आप क्या क्या स्टेप उठाओगे? पहला वो हो गया मास्क लगाएंगे, ठीक है, चलो मास्क लगा लिया, देखो ये चीज़ मेंशन कर दी। सैनिटाइज़र इस्तेमाल करोगे, बिल्कुल। सोशल डिस्टेंसिंग रखोगे, बिल्कुल। तो भाई यही चीज़ तो लिखी है, मतलब वही चीज़ें यहाँ पे वापस से डाल दी गई हैं। तो मतलब ये जनरल सी चीज़ें जो हम लोगों ने पढ़ रखा है काफ़ी टाइम पहले से, जिसके बारे में आप अवेयर हो, तो ऐसे आर्टिकल पे टाइम वेस्ट बिल्कुल ना करो। देखो यहाँ पे ये वाला आर्टिकल बेस्ट था तो इसके ऊपर मैंने बिल्कुल फोकस किया है, नीचे वाला, और आपका जीएस पेपर वन टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये वाला आर्टिकल बेस्ट था, ये आपका जीएस पेपर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो इसके ऊपर हमने फोकस किया है। और यहाँ पे सारे आर्टिकल आप देख पाओगे, इनमें कोई ऐसी वैल्यू है नहीं, ठीक है। हालांकि क्योंकि होता क्या है ना, ये देखो सभी के लिए न्यूज़पेपर लिखा जा रहा है, ऐसा नहीं एस्पिरेंट्स के लिए लिखा जा रहा है। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है क्या क्या हम लोगों का अंदर अपने बिहेवियरल चेंजेस रखने चाहिए कि जिस तरीके से हम लोग कोविड को ट्रांसमिट होने से रोक सकें। ओके, आई होप आप लोगों को ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ इसी के साथ करते हैं आप लोग अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.